हेलो एवरीवन, ये एक बात आप सब लोग मानते होंगे इसको, और मानते होंगे तो कमेंट करना, हाँ जो भी है बताना कि हाँ भाई हम इस बात को मानते हैं। मैंने अक्सर देखा है कि बच्चे और कभी-कभी हम लोग भी आसपास ऑफिस में देखता हूँ, लोग इतना टाइम वेस्ट कर देते हैं सिर्फ ये डिसाइड करने में कि हमको करना क्या है, हमको क्या पढ़ना है, कब पढ़ना है, कितना टाइम देना है, इसमें टाइम वेस्ट कर देते हैं। और बहुत सी बार टाइम वेस्ट करते हैं ये सोचने में, मैं स्लो तो नहीं पढ़ रहा, मैं फास्ट तो नहीं पढ़ रहा, मैं स्लो तो नहीं पढ़ रहा, मैं फास्ट तो नहीं पढ़ रहा। इसमें इतना समय वेस्ट हो जाता है, क्या बताऊं। ऊपर से राइटिंग प्रैक्टिस करना है ये सबको पता होता है, और राइटिंग प्रैक्टिस में अब क्या लिखूं, कौन से क्वेश्चन लिखकर प्रैक्टिस करूं, ये तय करने में और टाइम वेस्ट हो जाता है। इसमें ही इतना टाइम वेस्ट हो जाता है कि एक्चुअल पढ़ाई करने के लिए टाइम बचता ही नहीं है। इन बातों को ध्यान में रख के देखिए, हम लोग ऑडिट के एक्सपर्ट हैं, दिन रात सुबह शाम हम लोग ऑडिट के बारे में बात करते हैं, ऑडिट के ऊपर काम करते हैं, ऑडिट पढ़ाते हैं, ऑडिट की बातें सुनते हैं, दिन रात सिर्फ ऑडिट ही चलता है हमारे दिमाग में, day in day out it's only audit. अब हमको इस सब्जेक्ट का बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है और उसको ध्यान में रख के हम लोग अब ये बता सकते हैं कि कौन से टॉपिक बड़े हैं, छोटे हैं, कौन से कॉम्प्लिकेटेड है, इजी है, किसको पहले पढ़ना चाहिए, किसको बाद में पढ़ना चाहिए, किसको कितना समय देना चाहिए और राइटिंग प्रैक्टिस कैसे करना चाहिए, ये हम बता सकते हैं। इन बातों ख्याल में रख के कुछ समय पहले मैंने वीडियो डाला था कि हम लोगों ने एक डायनामिक स्टडी प्लान बनाया है, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। हमने ऑडिट को, CA Final के ऑडिट को हम लोगों ने 10 पार्ट में डिवाइड किया है और सीए इंटर आईपीसीसी के ऑडिट को हम लोगों ने 8 पार्ट में डिवाइड किया है। और हमने कोशिश की है कि हम लोग उसको बैलेंस रखें, कोई पार्ट कोई बहुत बड़ा नहीं, कोई बहुत छोटा नहीं, हमने बैलेंस उसको रखा हुआ है। यहाँ पे 10 पार्ट को डिवाइड कर दिया, वहाँ पे 8 पार्ट को डिवाइड कर दिया और हर पार्ट के सामने हम लोगों ने टाइम भी देखे रखा है कि इस टॉपिक को पढ़ने के लिए इतना टाइम लगना चाहिए। हम सबको पता है कि छोटे-छोटे टुकड़ों में, छोटे-छोटे टुकड़ों में पढ़ेंगे तो पढ़ाई अच्छी होती है।
टारगेट एक होता है हमारे पास में, इतना कवर करना इतने समय में, तो वो टारगेट हम अच्छे से अचीव करते हैं और जैसे ही एक टारगेट अचीव करते हैं अगली टारगेट की तरफ बढ़ जाते हैं। तो हम लोगों ने ऐसा करके CA Final के लिए हम लोगों ने 80 घंटे का प्लान बनाया है, सीए इंटर के लिए 80 घंटे का प्लान बनाया है। बच्चे अपने हिसाब से उसको एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आप अच्छे हो तो 40 घंटे में कर सकते हो, और अगर आप ऐसा लगता है कि और समय देना है तो 80 के जगह 120 घंटे कर सकते हो। जो आपकी सिचुएशन है उसके हिसाब से आप प्लान को एडजस्ट कर सकते हो। आपको सिर्फ प्रिंट आउट निकाल कर रेशियो प्रोपोर्शन थोड़े से कैलकुलेशन ही आपको करने हैं, थोड़े से कैलकुलेशन आपको करने हैं। देखिए ये हम लोगों ने ये CA Final का प्लान है, राइटिंग प्रैक्टिस पे भी मैं आ रहा हूँ। CA Final का प्लान है, पहले इसमें प्रोफेशनल एथिक्स, फिर core audit process, company audit, 500 series, 300 series, बहुत ही अच्छे तरीके से हमने सिस्टमेटिकली डिवाइड किया। और ख़ास बात, 10 के 10 पार्ट के लिए हम लोगों ने 10 पेपर बना लिए हैं। 10 के 10 पार्ट के लिए 10 पेपर बना लिए, साथ में सजेस्टेड आंसर भी बना दिए। और एरे गहरे क्वेश्चंस नहीं है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को ध्यान में रख के उसको बनाया है। तो लगभग आप लोगों के 50 क्वेश्चन हम लोगों ने 10 पेपर बनाए CA Final के। 50 क्वेश्चंस की आपकी पूरी राइटिंग प्रैक्टिस बहुत अच्छे से हो सकती है। एक पार्ट कवर किया, एक क्वेश्चन पेपर लिख कर देखा, और ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन पेपर नहीं है, 30 मार्क का क्वेश्चन पेपर है। फिर अगला पार्ट, अगला क्वेश्चन पेपर, अगला पार्ट, अगला क्वेश्चन पेपर, अगला पार्ट, अगला क्वेश्चन पेपर। जबरदस्त आप लोगों की राइटिंग प्रैक्टिस हो जाएगी। इंटर में 8 पार्ट है, उसके 8 पेपर हमने बनाए हैं। पढ़ते जाइए, क्वेश्चन पेपर आंसर सॉल्व करते जाइए, पढ़ते जाइए, पेपर सॉल्व, पढ़ते जाइए, पेपर सॉल्व। ओल्ड कोर्स और न्यू कोर्स दोनों के लिए किया है। अगर आप इसको ध्यान में रखकर पढ़ेंगे तो आप लोगों की पढ़ाई विद इन रीच रहेगी, टाइम बाउंड रहेगी। सब कुछ बनाकर दिया है, आपको सिर्फ फॉलो करना है। इसको अलोकेट कर दो, कौन सा पार्ट कब करने वाले हो डेट के हिसाब से, और आपको उसको फॉलो करना है और पेपर लिखना है। और मैं आप लोगों को बता दूं, जब आप पेपर, जब आप पेपर लिखोगे तो रिवाइज करने के बाद फ्रेश माइंड से पेपर लिखना। आइडियली एक दिन पहले रिवाइज करना, अगले दिन सुबह उठ के फ्रेश माइंड से फिर आपने पेपर लिखना चाहिए।
दिन भर की पढ़ाई होने के बाद में थके हारे आखिरी में आप पेपर लिखना चाहते हो, ऐसा प्लीज़ मत करना, प्लीज़ डोंट डू दिस। तो हमारी टीम ने बहुत ज़्यादा मेहनत करके टोटल 18 पेपर, इनफैक्ट 18 से भी ज़्यादा ओल्ड और न्यू करके लगभग 20 पेपर हम लोगों ने बनाए हैं। फाइनल के लिए भी है और इंटर के लिए भी है। लिंक दी है हम लोगों ने, वो लिंक में आपको प्लान भी मिल जाएगा और आपको पेपर भी मिल जाएगा। देखिए, हम लोग आपके साथ लगे हुए हैं, आपको जो चीज़ें चाहिए सब दे रहे हैं। आपको मैराथन रिवीजन चाहिए था वो हम लोगों ने प्रोवाइड किया, आपको प्लान चाहिए था वो पहले ही प्रोवाइड किया, अभी फिर से वापस प्रोवाइड कर रहा हूँ मैं। आईपीसीसी कवर्ड नहीं था पुराने प्लान में, बराबर, वो आपको ऑडियो रिवीजन चाहिए वो भी दिया है, आपको सॉफ्ट कॉपी ऑफ नोट्स चाहिए वो भी दिया है। अब ऐसा है कि सब कुछ आप लोग हमसे डाउट क्लियर करवाते हैं, साइट पे हम लोग जनरली 24 आवर्स में डाउट क्लियर कर लेते हैं, सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। अब आपकी जिम्मेदारी है ज़बरदस्त पढ़ाई करना, करेक्ट। और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग निराश नहीं करेंगे और मन लगाकर बहुत अच्छे से पढ़ाई करेंगे। तो ये जो पेपर्स है इसका पूरा फ़ायदा उठाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप ले लीजिए।